कि नवश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल टेली निउस अटापर और दोस्तों यहां पर इंडिया और साउथ अफरीका की बीच पीच जो डियाई सीरीज का पहला टेस्ट मैच हुआ था उसमें भारत की टीम को करारी शिकस्त का सामना करना प अपडेट है ग्लैन मैक्सवेल ने बिग बैश लीग में एक ताबर तोड़ पारी के लिए बिग बैश लीक के इतिहास की सबसे खतरनाक पारी के लिए तो उसके बारे में भी आपको बताएंगे तो काफ़े इंट्रस्टिंग वीडियो है क्योंकि बहुत सारी चैनल जो है वह एक्टिव हो चुका है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है तो वीडियो देखने से पहले आप जाईए और आमें फॉल्व कीजिए वहां पर जो भी यह अपडेट जो हम आपको इस वीडियो में अभी बता रहा है वो कल ही हमने उसमें डाल दी थी आने क इंस्टेंट अपडेट जो है वह आपको वहां पर मिल जाएंगे तो वहां पर आप हमें फॉल्व कर सकते क्योंकि अभी आप सभी जानते हैं कि साल आई पील है और उसके बाद में वर्ल्ड का पैदोई इसलिए थोड़ा सा मतलब फॉल्व कर लिजिए था कि आप हर पहले बैटिंग कर रही थी जिसमें उन्होंने एक विकेट जल्दी गवा दिया था उसके बाद टेमबा वहां आ रहे थे और मतलब जब खेल रहे थे तो एक बॉल के पास गया और कोली ने उसका जोरदार घुसे में थोड़ी सी कन्वसिशन हुई और मतलब थोड़ी सी ग किसी को भी कोई एक्प्टान नहीं हूँ तो अब आप अपनी लिमिट्स में रहे तो दोस्तों काफी गर्मा गर्मी का महा हुल था और दोस्तों यह चीज़ हमने हमारे टेलेग्राम पर भी प्रोवाइड करवा रखी है तो आप अगर इससे देखना चाता है तो डिस्क्रि किया है क्योंकि Maxwell एसी तरह से उनका बला चलता है तो ठीक है नहीं तो नहीं चलता है लेकिन जिस तरह से उन्होंने आर्सेबी की तरव से पिछला सीजन खेला है उसके इसाफ से इनका रीटेन होना बनता भी और दोस्तों यहां पर वो बिग बैस लीग में कप्तान भी है औ आपको बता दो कि केवल 64 बोल्स में 154 रन के ताबर तोड़ पारी इनके बैट चाहिए जिसमें 22 चौक है और चार चके शामिल है तो यह काफी अच्छा स्कोर है और आर्सेबी के पॉइंट अग्यू से काफी अच्छी चीज है क्योंकि बेक्षो अगर फोम में है तो फिर आर्सेबी को जादा दिक्कत आईगी नहीं क्योंकि अब मेगा उक्षन है और मेगा उक्षन के लिए ज्यादा टाइम नहीं बचा है तो इनको अपनी स्ट्राटेजी तयार करनी होगी और क्योंकि एबी ने भी रिटार्मेंट ले लिया तो फिर यार उसके लिए फिर मैक् अपसर जादा ओडियाई रन्स का रेकॉर्ड विराट ने तोड़ दिया है इससे पहले ये रेकॉर्ड पांशेजार फैसाट रन सचिन टेंडूल करके नाम था लेकिन अब विराट कुली ने इसको तोड़ दिया है वही पर दोस्तों बात करें नेक्स अबडेट की नेक्स करके लखनव सूपर जाइंट्स इसका जो नेम है वो चेंज कर दी अपने सोचिल मीडिया हैंडल पर तो हम मानकर चल सकते कि मोटा मोटा यही हमें आई पील का नाम भी देखने को मिलने वाला है लखनव की अपडेट हमने कल ही प्रोवाइट करवा दी तो अगर आप हमारे टेलग्राम चैनल पर हैं तो आपको वो अपडेट पहले ही मिल चुकी होगी वही पर दोस्तों बात करेंगी नेक्स अपडेट की लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा भारत की सबसे बड़ी ऑनलाइन गेमिंग प्लाटवार्म रेड डियना के बारे लिंक से अभी इन्हें वाट्सप और टेलिग्राम पर कॉंटैट करें नेक्स अपडेट है कि मतलब काफी सारे लोगों को कमेंट आ रहे थी गयार सभी जो दस तीम है उनके पास में कितना कितना पर्स बैलेंस मौजूद है आई पेल डोसर बास के में जाने से पहले तो उस पर आटीएट करोड का पर्स जो है न वो मौजूल है इसके बाद राजस्तान रॉल्स की टीम आती है 62 करोड चौते पर लखनो आती है 60 करोड पांच वे पर आर्च से भी आती है 57 करोड च्टे पर एमदबाल आती है 53 करोड शाथ वे पर आती है C.S.K. 48 करोड आट वे पर म मेगा उक्षन के टाइम में हो सकता है कि आप भूल जाएं तो उसके लिए थोड़ा सा रिमाइंडर होगा इसके बाद बात करेंगे नेक्स अब्डेट की नेक्स अब्डेट आ रही है लखनव की टीम की तरफ से दोस्तों लखनव बनी मिनी पंजाब आप किस तरह से वह इ इसके लिए मिनी पंजाबी बन चुकी है इसके बाद नेक्स अब्डेट की बात करें तो नेक्स रिपिटर आ दिया सीधी ICC की तरफ से ICC मेंस T20 टीम जो है ना वो ICC ने अनौन्स कर दिया ICC मेंस T20 प्लेइंग 11 और दोस्तों हैरानी की बात है कि इसमें एक भी भारते खि पर यहाँ पर डेविद मिलरर सापवे पर तबरेश शंसी को रखा गया इसके बाद बॉलर्स में हाँ पर जौस हेजल वूर्ड को रखा गया है और शाहीन अफरीदी को रखे गया है नीके एक भाषार्थ्लाडी का नाम इसमें शामिल नहीं है इसमें पाकिसानी तो मतलब हमारे पास में तो उनका क्या नाम डिजर्व नहीं करता था इस प्लेइंग 11 में आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं इसके बाद नेक्स अपर इंडिया वेस्ट इंडिस सीरीज को लेगा है दोस्तों साउथ अफरिका सीरीज के बाद में सीधा वेस्ट इंडिस सीरीज होगी यानि कि होम सीजन होगा वेस्ट इंडिस आएगी भारफ में और दोस्तों जो मैचेस कराए जाने ना वो यहां पर कॉलकाता और एंडबाद इन दो जगहों पर कराए जाने और इसके लेकर मीटिंग में विचार रखा गया लेकिन दोस्तों कॉलकाता और एंडबाद इन दो शहरों में मैचेस कराए जाएंगे इसके बाद बात करेंगे नेक्स अब्डेट की नेक्स अब्डेट आ रही है केल राउल को लेकर आते ही अपना जलवा बेखेड़ना शुरू कर दिया वह किस वे में वह इस वे में किया पंजाब की करता और बात करें ओडियाई की दोडियाई में इनका पहला मैसाब कप्तानी के तौर पर और इसमें पी टीम इंडिया हार चुकी है तो यहां पर बेसिकली कप्तानी का रेकॉर्ड जैना वो केल राउल को कुछ अच्छा है नहीं तो यहां पर आते ही उन्होंने जल्वा भीखे पर आते हैं और उसके बाद में उसके बाद में जरूर टीम थोड़ा अच्छा करें ऐसी उम्मीद तो यह थी आज की इंप्टेंट अपडेट्स और आशा करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और टेली की एंट वाचिए दिलीनुजर्द दा थांक य।